गुड मॉनिंग स्टुडेंट्स आज का अपना टोपिक है अभिकिरिया का वेग वे स्टाइक्यों मीत्य गुनांक में सम्मन्द तो देखो अपने टोपिक स्टार्ट कर रहे हैं अभिकिरिया का वेग वे स्टाइक्यों मीत्य है वर्ड बड़ा है यह स्ट्राइक क्यों मीतिय गुणांक में सम्मंद तो देखो यहां पर अभी किरिया का वीग यह क्या होता है इसमें इस टोपिक पर अपने कल डिसकस कर चुके थी अभी अपने आज देख रहे हैं स्टाइक्यों मीतिया गुनांग क्या होता है पहले इसका मतलब पता होना चाहिए देखो मैं एक अभी किरिया लिख रहा हूँ अभी किरिया लिखे मैंने 3A प्लस में 2B और इससे ये बन गया 2C प्लस 3D कोई भी किरिया है सामाने से भी किरिया सेंपल जनल समझने के लिए जो भी किरिया है वो ही है और इसके अंदर स्टाइक्यों मीतिया गुनांग क्या होता है तेको अभी किरिया को संतुलित करने के लिए अपने जिस गुनांग से उसको गुना करते हैं चाये अभीकारव को गुना करें, चाहिए उतफाग को गुना करें, वही उसका्स ट्राइक की वित्य वित्य गुना को था है . अब थोड़ा सा मैंने इसको री कोल कर दिया . अब …ब मैं बात करता हूँ अभिक्रिया का वेग वेस्टाइक्यों मित्य गुनाग में क्या सम्मन्द होता है और वो कैसे एक दूसरे से जुड़े भी होते हैं मैं एक समय करन लिख रहा हूँ लिख लिख अभिक्रिया का वेग क्या होता है किसी भी अभिक्रिया का वेग होता है संदरता में परियूरतन बटा परियूरतन में लगा समय ठीक है तो देखो अभिक्रिया का वेग जो है ना उसको अगर अपने को कैलकुलेट करना हो तो उसको मैं कैसे लिखूंगा देखो अभिक्रिया का वेग अब अभिकारकों से बता सकते हैं अपने उत्पाद से भी बता सकते हैं अभिकारकों में अगर अलग अलग अभिकारकों से अभिक्रिय c नहीं लेंगे यहाँ पर नाइट्रोजन के इसाब से अगर अपने अभिकिरिया का वेग चेक करना है तो क्या आएगा डेल्टा एंटू बटा में डेल्टा टी और यहाँ पर जो अभिकारक है उसके लिए मैंने आपको बताया था कि अभिकारक के वेग को काउंट करने के लिए यहाँ पर निसान लगाया जाता है किसका माइनस का सबसे खास बात यह अब मैंने इसको ऐसे क्यों लिखा जब अभिकारकों के जो भी अभिकारक है उसको अगर मैं एक बड़े ब्रैकेट में बंद कर देता हूं तो वो हो जाती है उसकी सांदर्ता सांदर्ता को डिनोट करने के लिए मैंने इसको ऐसे लिखा है तो जब किसी भी अभिकारक को किसमें बड़े ब्रैकेट में बंद करूंगा इसका मतलब होगा सांदर्ता में परियूरतन बटा परियूरतन में लगा समय अभिकारक की सांदर्ता में परियू सेनिकलें Psalm Kitchenिया निकाल नेकिसीं से भी क्रिया का वेंगों इसे ही लिखूंगा यह इसकी संदर्धा संदर्धा में लगा समय यहां पे निसान मैंने लगा किसका माइनस का माइनस का निसान क्यों लगाया क्योंकि अभी और एक और एकर नहीं संद्रता क्या हो रही है कम हो रही है पर यहां पर एक वैल्यू लिखी हुई है तीन इसको स्ट्राइक क्यों मीतिया गुनांक बोला जाता है क्या बोला जाता है स्ट्राइक क्यों मीतिया गुनांक इसको मैं ऐसे लिखूंगा वन वाई थ्री ऐसे लिखना होता है ठीक है तो जो भी स्ट्राइक की उमीत्य गुनांग होगा, उसको अपने कैसे लिखेंगे, ऐसे बटा में लिखेंगे, बराबर, अब ये तो हो गया अभिकारकों के लिए, अगर मैं उत्पाद के लिए भी किरिया के वेग की बात करता हूँ, तो वो क्या आएगा, देखो, वो आएगा उत्पाद की संद्रता में परिवर्तन, ये संद्रता में परिवर्तन, बटा परिवर्तन में लगा, समय इसके साथ जो भी स्ट्राइक की उमीत्य गुनांग है, उसको ऐसे लिखना होता है, और अगर उत्पाद की संद्रता में परिवर्तन कर रहे हैं अपने, तो यहाँ प अबिकारक से अबिकरिया का वेग निकालो चाए उत्पाद से विकरिया का वेग निकालो सेम सेम ही आएगा अब यहां पर कुछ इंपोर्टन बात है और वो क्या है देखो यह तो था विकरिया का वेग अब आपको यह पता है कि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन है ना उसकी अभिकिरिया के साथ समय के साथ उसकी संदता में कमी हो रही है और उत्पात की संदता जो है वो क्या हो रही है बड़ रही है तब अपने इसके लिए क्या करेंगे देखो यहाँ पर मैं ऐसे लिख सकता हूँ यह important बात है थोड़ा सा इसमें अब जो बात बताने जारू उसम विलूप्त का मतलब है कि नाइटोजन और हाइडोजन तो वो तो विलूप्त हो रहे हैं और जो अमोनिया है उसका उत्पादन हो रहा है ठीक है विलूप्त होने का मतलब यह है कि इसकी सांदर्ता में कमी आ रही है और इसकी सांदर्ता बढ़ रही है तो अगर आप से नाइटोजन के विलूप्त होने की दर क्या होगी नाइटोजन के विलूप्त होने की दर यही होगी जो अपने अभी लिखी है तो देखो यहाँ पर स्टाइक्यो मीत्या गुनांग है एक स्टाइक्यो मीत्या गुनांग कितना है एक तो अगर किसी भी अभिकारक के लिए स्टाइक्यों मीतिया गुना का मान आता है एक तो उसमें ये अभिकिरिया का वेग है और ये उसके विलुप्त होने की दर है तो देखो अगर इस वैल्यू की और इस वैल्यू की बात करें तो दोनों क्या है समान है तो अगर किसी भी अभिकारक के लिए स्टाइक्यों मीतिया गुनां का मान होता है एक तो उसके अभिकिरिया का वेग और अभिकिरिया के अभिकारक के विलुप्त होने की जो दर है वो समान प्राप्त होगी अगर मैं ये लिखूँ हाइड्रोजन के विलुप्त होने की दर लिखूँ तो क्या आएगा डेखो विलुप्त होने की दर अगर अपने निकालें तो वो क्या आएगा वहीं आएगा निसान माइनस का डेल्टा H2 upon में ΔT बस इसको इतना ही लिखेंगे इसके साथ में अपने स्टाइकियों मीतिया गुनाग नहीं लिखेंगे तो अगर स्टाइकियों मीतिया गुनाग अब इसमें फर्क क्या आ गया कि विलूप्त होने की दर और जो अभी किरिया का वेग है इन दोनों में अगर अपने संबन्द बताएं तो वो एक बटा तीन का डिफरेंस आएगा ठीक है और अगर आप से ये पुछा जाए NH3 के विलूप्त होने की सोरी विलूप्त नहीं होगा NH3 क्या रहा है बन रहा है NH3 के बनने की दर NH3 के बनने की दर अगर अपने को काउंट करने हो तो वो क्या लिखेंगे स्ट्राइक क्यों मित्या गुनाग नहीं लिखना बाकी जो वेल्यू है वो अपने नोट करेंगे तो ये प्लस में आती है डेल्टा NH3 की संद्रता में परिवर्तन बटा डेल्टा T तो ये आपने ये जो बात है वो ज़्यादा इंपोर्टन है क्योंकि जब अपने अभिकिरिया का वेग लिखेंगे और इसमें जब तक अपने पूरा चैप्टर क्लियर करेंगे तब तक अपने को क्या होगा कि ये ऐसे ही लिखोगे इसके साथ में स्ट्राइक के अमीतिय गुना को नहीं लगाना अब देखो इससे समद्धित में आपको एक बड़ी असा चोटा सा कॉशन बताता हूँ कि क्या पूछा जाएगा आप से यहां पर ये जो टॉपिक अपने कर रहे हैं इसमें से अपने से क्या पूछा जा सकता है एक चोटा सा कॉश्चन है उस पे बात करते हैं अपने देखो और ये जो कॉश्चन है या बहुत अच्छा कॉश्चन आपके कंपेटिशन लेवल में भी ये कॉश्चन आता है क्या है यह मैंने कोई question लिख रहा हूँ मैं और उसमें यह दिया हूँ है कि किसी भी अभिकिरिया का वेग दिया हूँ अपने को 2 into 10 की power minus 3 mole later inverse और second inverse यह दिया हूँ हो तो आप से यह भी पूछा जाएगा कि अभिकिरिया कौन सी है अभिकिरिया यही है कौन सी n2 plus 3 h2 और 2 n h3 तो आप से यह पूछा जाएगा कि h2 के विलूप्त होने की दर विलूप्त होने की दर और n h3 के बनने की दर का अनुपात क्या होगा यह अपनोंने ग्याद करना है अनुपात क्या होगा दुबारे से देख लो कोई भी विकिरिया का वेग कुछ भी दे दिया और तो हाइडोजन के विलूप्त होने की दर और अमोनिया के बनने की दर का अनुपात पुछा है इसने तो देखो जब यहां पर अगर ऐसा कोशन आए और ये वैल्यू गर दी हुई हो तो ये वैल्यू अपने कहीं काम नहीं आएगे ये सिर्फ आपको ऐसे बेवकुफ बनाने के लिए आपको प्रेशान करने के लिए आपको लजाने के लिए कि आप ये वैल्यू कहीं कहीं रख कर कैल्कुलेशन स्टार्ट कर दो कैल्कुलेशन कुछ नहीं करने अपने तो देखो अगर मैं लिखता हूँ अब इकरिया का वेग लिखूंँ इस साविकरिया के लिए और सिर्फ दो की बात करूँगा हाइडोजन और अमोनिया के वेग की है न तो इसका वेग कितना था 1 by 3 माइनस और डेल्टा H2 अपॉन में डेल्टा T और इधर क्या था 1 बटा 2 और डेल्टा सोरी NH3 बटा में डेल्टा T तो यह अभी किरिया का वेग था क्या था अभी किरिया का वेग और यह जो वेल्यू आपको लिखी हुई है यह तो हाइड्रोजन के विलूप्त होने की दर है और यह अमोनिया के बनने की दर है तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ किया यहाँ पर माइनस 1 बटा 3 इंटू हाइड्रोजन के विलूप्त होने की दर is equal to एक बटा दो प्लस का निशान लगा दो यहाँ पर एक बटा दो और इंटू अमोनिया के बनने की दर simple सा question है बहुत ही अच्छा question है यह अपने को क्या चाहिए हाइड्रोजन के विलूप्त होने की दर और अमोनिया के बनने की दर का अनुपात चाहिए तो बस अनुपात निकाल लो क्या लिखेंगे अपने यह हाइड्रोजन के यह इसको अगर नीचे ले आते हैं हाइड्रोजन के विलूप्त होने की दर बटा में अमोनिया के बनने की दर लिखें तो यहाँ पर क्या है यह जो value है यह इधर चली जाएगी आपको mathematics के calculation तो आती अच्छे से तो अपने क्या लिख सकते हैं इसको 3 by 2 तो यह अनुपात क्या आ गया 3 by 2 आ गया अब आपने यहाँ पर यह बहुत ही simple बहुत ही छोटा question था बरन तो आपसे गलती क्या होगी वो बत के बनने की दर और hydrogen के विलुप्त होने की दर कानुपात क्या होगा तो आप क्या करोगे पहले उपर यही लिखोगे क्या लिखोगे ammonia के बनने की दर अगर question चैंज कर दिया मैंने ammonia के बनने की दर इधर आगी और hydrogen के विलुप्त होने की दर इधर आगी तो question क्या है ammonia के बनने की दर और hydrogen के विलुप्त होने की दर का अनुपात अगर आप से पुछा जाए तब आप क्या करोगे कि यह जो value है इसको पहले किसको लिखना है पहले उसको लिखना है जो question में पहले दिया हुआ है बस यह बात लियान रखनी है यह अपना छोटा सा topic था अभी किरिया का वेग अटी त्रहांग अएक गज्जांपल लेते अपने कोई A it plus B है और वो किसमें बदल रहे हैं उत्पाद में बदल रहे हैं इसकी संदर्ता दस मोल है इसकी संदर्ता 10 है मतलब 10 मोल ले लो 10 कंड ले लो 10 अनू ले लो कुछ भी मान सकते हो और आपको कल यह पता है यह 9 में बदल गया था यह दिरे-दिरे कम हो रहा है और यह 0 था 1 बन गया 2 3 4 5 ऐसे यह दिरो-दिर क्या हो बढ़ रहा है उतपाद की संदर्ता बढ़ रही है अभिकारकों की संदर्ता क्या हो रही है कम हो रही है यह आपको बता है तो देखो अगर मैं बात करूँ अभिकिरिया के वेग की तो अभिकिरिया का वेग क्या है कि अब देखो यहां पर कंड थे 10 और 10 आप छोटी सी एक बात सुछो अगर मैं यहां पर कंड ले लेता हूं 20 और 20 तो अभिकिरिया का वेग बढ़ जाएगा अभिकरिया का वेग बढ़ क्यों जाएगा क्योंकि मैंने बताया अभिकरिया का वेग क्या होता है अभिकारकों के जो टक्रों की संख्या होगी वो बढ़ जाएगी तो जैसे अभिकारकों के टक्रों की संख्या बढ़ेगी तो उत्पाद के बनने की दर भी क्या हो जाएगी बट जाएगी इसका मतलब अपने ये कह सकते हैं कि अगर अभिकारकों की संख्या जादा हो तो बनने वाले उत्पाद की मातरा भी जादा होगी और वो जल्दी बनेगा उत्पाद तो अपने क्या बता सकते हैं यहां से कि अभिकारकों के गुननफल की संदरता के गुननफल के क्या होता है समानवाती होता है इसके लिए मैं एक समिकन ले रहा हूँ वो समिकन यह ली है मैंने A A PLUS B B उत्प्रमन यह अभी किरिया है C C PLUS D D तो देखो इस अभी किरिया अच्वे क्या है यहां पर जो समोल A B C D है न veggie स्टाइक्यमीत्य गुनांख आपको पता चल गया होगा समोल A B C D क्या है स्टाइक्यमीत्य गुनांख और जो capital A, B, C, D है के capital A और B तो है अभिकारक capital C और capital D है उत्पात ठीक है तो अगर मैं इसके लिए अभिकिरिया का वेग लिखता हूँ और अभी जो मैंने यहां पर एक जो आपको बात बताई थी कि अभिकिरिया का वेग किसके संदर्ता के अभिकारकों की संदर्ता के समान नुपाती होता है तो यहां पर एक नियम आता है और उसको बोलते हैं दर्वे नुपाती किरिया का नियम दर्वे नुपाती किरिया का नियम यह नियम क्या है देखो यह नियम अभी जो मैंने आपको बात बताई है वही है क्या कि अभिकिरिया का जो वेग है ना इसकी अभिकारकों की सांदर्ता के गुननफल के ये दर्यवनबातिकिरिया का नियम है दर्यवनबातिकिरिया के नियम के नुसार क्या होता है अभिकारकों अभिकिरिया का वेग समानबाति होता है किसके अभिकारकों की सांदर्ता के गुननफल के समानबाति होता है ये अभिकिरिय ये एक नियम दिया था और वह था द्रवाते किरिया का नियम तो अगर मैं इस नियम से यहां पर लिखूंँ अभी किरिया का वेग और उपर जो समिकर्ण दी हुई है उसके इसाब से लिखूंँ तो क्या आएगा समान नपाती यहाँ पे अभीकार के कौन कौन से है A और दूसरा विकार कौन सा है B ठीक है यह जो A और B को जब मैं बड़े ब्रेकेट में बंद कर देता हूँ इसका मतलब क्या हुआ यह A और B की संदरताई लिखी है मैंने clear अब यहाँ पर कुछ स्ट्राइक के उमीतिय गुनाग भी अपने साथ में तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ X और Y अब देखो X और Y क्या चीज है अभी बताता हूँ या इसको ज़्यादा clear अपने करेंगे next topic में और यहाँ पर जो X और Y लिखा है मैंने वो A और B के बराबर भी हो सकते हैं और A और B से अलग भी हो सकते हैं और Y पहले बात करते हैं X और प्लस जो Y होता है उसकी value होती है N X प्लस Y को अपने क्या मान सकते हैं N और यह जो N है यह है अभी किरिया की कोटी अभी किरिया की क्या है कोटी है और अभी किरिया की कोटी अपना next topic होगा उसमें अपने discuss करेंगे इसको और ज़्यादा तो यह आ गया अगर मैं आपको पता है समानुपाती का निसान अटाता हूँ अभी किरिया का वेग समानुपाती का निसान अटाता हूँ बराबर का निसान लगाऊँगा और यहां पर क्या लिखूँगा क्या लिखूँगा क्या लिखूँगा क्य और यह मैंने लिख दिया एकस बी की पावर वाई और जो क्य है वो क्या है उसको बोल सकते हैं अपने वेग नियतांक क्य के नाम बता हूँ या विसिस्ट अभी किरिया वेग विसिस्ट अभीकिरिया विग बोल सकते हैं अपने इसको के क्या है विग नियतांक या विसिस्ट अभीकिरिया विग है अब देखो यहाँ पर अभीकिरिया का विग और के अपने को ये मिला और ये ही यह है वेग नियतांक वेग नियतांक का मतलब यहां पर क्या लिया अपनोंने के से लिया है तो देखो आगे अपने बात करते हैं कि के की क्या परिवासा हो सकती है के की परिवासा बनाने के लिए मैं लिख रहा हूं यहां पर अगर A की संदर्ता मैंने ले ली एक और B की संदर्ता भी मैंने क्या ले ली एक तो क्या हो जाएगा ये हो जाएगा अभी किरिया का वेग इस इक्वल टू क्या हो जाएगा के यहां से अपने क्या लिख सकते हैं यहां से अपने लिख सकते हैं के की परिबासा और के की परिबासा क्या होगी वो लिख रहे हैं अपने देखो ये हता रहा हूँ मैं के की परिबासा होगी कि उस किसी भी अभिकिरिया के वेग को कि वेग नियतांक कहा जाता है कब जब अभिकारकों कि छांदरता इकाई हो तो अगर अपने लिखें इसको, तो क्या लिखेंगे? किसी भी अभिकिरिया के वेग को ही वेग नियतांक कहा जाता है, और कब कहा जाता है? जब क्या हो? जब अभिकारकों की सांधरता इकाई हो, तो अभिकिरिया का वेग किसके बराबर हो जाएगा? वेग नियतांक कहा है, तो ये इसकी होगी छोटी सी सिंपल सी परिवासा, अब अगर मैं ये लिखता हूँ, कि जो के है न, के के गुणों की बात करते हैं, के क्या ह होता है किसे कैसे निर्बर करता है सबसे पहली बात अभी किरिया का वेग या अपने ऐसे बोल सकते हैं कि वेग नियतांग सोरी अभी किरिया का वेग वेग नियतांग पर निर्बर करता है पहले पॉइंट इसको क्या लिख सेते हैं अभी किरिया का वेग किस पर निर्बर करता है के पर निर्बर करता है देखो अगर के कमान जादा हुआ तो ये वेल्यू भी जादा आएगी मतलब अभी किरिया का व के जो है न वो टी पर निर्बर करता है टी क्या होता है ताप तो अगर अपने ताप बढ़ाएंगे तो के बढ़ेगा जब के बढ़ेगा तो अभिकिरिया का वेग भी बढ़ जाएगा तेर उसके बाद आगे वाला पहुंट बात करते हैं अपने तीसरा के जो है न वो अभिकिरिया की कोटी पर भी निर्बर करता है किस पर अभिकिरिया की कोटी पर निर्बर करता है ये क्या होगा ये अपने अभिकिरिया की कोटी में ही इसको डिसकस करेंगे ठीक है एक पॉइंट और बात करते हैं अपने के के कुछ गुन पढ़ रहे है और वो पहते हैं और इसका उनेक्स गून है वो है के केज जो है न व ऊसित जो भी अभी कार्क होंगे या किरियाकार्क होंगे उनकी संगरता पर में तो अभी किद्धियाक का वेग के पर निराबर करता है और के टी पर निराबर पर निर्वर करता है और य। इस पर निर्वद करता है किस पर निर्वर करता ये कुछ चोटे शोड़े सिंपल से विवब के कूछ गुन ते और इन गुनों को अपने जैसे जैसे इसी चेप्टर में आगे नेक्स टोपिक के अंदर डिसकस करते जाएंगे जैसे जैसे यह आते जाएंगे अब देखो आगे बात करता हूं के की काई के की काई क्या होती है देखो यहां पर मैंने अभी थोड़ी दिर पहले यह लिखा था आपको यह बतायता अभी किरिया का वे एक बराबर होता है के के और एक्स और बी यह मैंने समीकर्ण लिखी थी यह मैंने क्या लिखी थी समीकर्ण लिखी थी A और B क्या है यहां पर अभिकारकों की संदर्था और X और Y को मैंने बताया था X प्लस Y is equal to N और N क्या होता है अभिकिरिया की कोट्टी होता है अभिकिरिया की क्या होता है कोट्टी होता है फिर तो इसको मैं ऐसे लिख सबता हूं क्या अभिकिरिया का वेग इस इक्वल टू के और यहां पर मैंने लिख दिया सांदर्ता क्या लिख दिया मैंने सांदर्ता लिख दिया और X और Y की जिगह मैं क्या लिख सकता हूँ N लिख सकता हूँ यह लिख दिया क्लियर अब अगर मैं के को इस साइड लेता हूँ तो फॉर्मूला क्या बनेगा अभी किरिया का वेग बटा में संदरता और इसकी पावर N इसकी पावर क्या बनेगी N बनेगी यह मत कर देना कि इसकी पावर को नीचे लेके हैं तो माइनस हो जाएगा यह नहीं होगा यहां पर द्यानक न अभी किरिया के वेग का मातर का आपको पता है क्या होता है मोल प्रति लिटर प्रति सेकिंड तो अपने क्या लिख सकता हूँ मैं इसको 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 एक बार इसको मैं लिखता हूँ अभी क्लिया कर वेक का मातर का अगर लिखूं तो ऐसे लिख लों क्या संदर्ता इंटू समय इनवर्स और संदर्ता क्या होता है मोल प्रती लेटर यहां लिख लेते हैं अपने अलग से संदर्ता बराबर क्या होता है मोल और लेटर इनवर्स संदर्ता बराबर क्या होता है मो संदर्ता की पावर n अब देखो यहां पर भी संदर्ता है यहां पर भी संदर्ता है अब मैं इसको उपर लेकर जाओं तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं क्या संदर्ता यह पहले वाला लिख दिया into sum inverse into संदर्ता की पावर माइनस N संदर्ता की पावर क्या लिख लिए मैंने माइनस N अब अगर मैं दोनों संदर्ताओं को इकठा कर दूँ तो ये लिख लूँ क्या संदर्ता 1 माइनस N into समय इन्वर्स तो ये के का एक सिंपल सा मातरक आ गया अब ये के का मातरक कहीं नहीं आएगा आपको इस के के मातरक से अपने यूज करेंगे और वो किस के लिए यूज करेंगे अभिकिरिया की कोटी के लिए देखेंगे अभिकिरिया की कोटी के लिए वेगनियतांक के मातरक देखते हैं अपने किसके मातरक देखते हैं अभिकिरिया की कोटी के लिए वेगनिय तांक के मातरक देखते हैं तो देखो यहाँ पर जो N है N मेंने क्या बताया था अभिकिरिया की कोटी अगर आप से यह पूछा जाए case first सुन्य कोटी की अभिकिरिया सुन्य कोटी की अभी किरिया के लिए वेगनिय तांक के का मातरक निकला जाए यहां पर one minus क्या कर देंगे N कर देंगे संदर्ता और one minus क्या कर देंगे zero यहां पर N के value लिखनी है into sum-y inverse तो है अपने पास पहले से और संदर्ता का मातरक क्या होता है जो मातरक होता है वही लिखेंगे मोल, लेटर इन्वर्स और समय इन्वर्स तो सुन्य कोटी के अभी किरिया के लिए वेग नियतांग का मातरक ही आ गया मोल, लेटर इन्वर्स और समय इन्वर्स के सेकिंड क्या प्रत्थम कोटी के भी किरिया प्रत्थम कोटी की अभी किरिया के लिए अपने n बराबर क्या लिखेंगे एक यहां पर n बराबर क्या लिखा आपनोंने 0 तो 1-1 क्या होजाएगा 0 और जब किसी की गहात 0 होती है तो वह value भी क्या हो जाती है जीरो हो जाती है या एक हो जाती है जीरो नहीं होती एक हो जाती है किसी की गात जीरो होती है तो वो पूरी वेल्यू क्या हो जाती है एक हो जाती है तो अगर मैं के यहां पर ऐसे लेकूं सांदरता वन माइनस वन इंटू समय इन्वर्स तो इसकी वेल्यू आगी जीरो और अ किरिया के लिए आपसे पुछा जा सकते हैं आपको पताऊना चाहिए केस थर्ड की बात करते हैं और केस थर्ड है दूट्य कोट्टी के भी किरिया दूट्य कोट्टी के भी किरिया के लिए n बराबर क्या लिख देते हैं दो यहां पर n बराबर क्या लिख लेंगे दो लिखे हैं ऒा-जय यहां पर क्या लिख सकते हैं यहां पर लिख सकते हैं सज़य के छिए फन माइनस टू का मतलब क्या हो गया कि संद्र टैबल और समय में मिद्या है कि और संद्र टा कमार को था मोह प्रती-लीटर तो तो इसको मैं ऐसे लिख लूँ क्या मॉल लेटर इन्वर्स ब्रैकेट में और बाहर भी क्या लगाए इन्वर्स और समें इन्वर्स अब क्या हो जाएगा इसको मैं जब अंदर गुना करूंगा तो यह क्या आ जाएगा यह जाएगा इसको इससे गुना करूंगा तो यह ता plus का और Moll जो है वो किसका आजाएगा minus का आजाएगा minus का 1 आजाएगा तो इसको मैं ऐसे लिख लूँ क्या लेटर इंटू मोल इन्वर्स और समय इन्वर्स तो यह अपना मात्रक आगया किसके लिए किसके लिए किसके लिए आगया दूत्यकोप्टी कि के विकलिए यह मात्रग आ गया तो देखो एक मात्रग है किसके मात्रग हैं के कि तो आप से यह पूछा चारते है कि परित्uuट्र में के विकलिए के लिए मात्रग करता की सिब्सक्रा चेंख कोडिन कोिञ्शël कर बहू करता ता परंसे अपके लेबस में सुनने और प्रथम कोटी की अभी किरियां ही हैं अब देखो इस से छोटा सा एक कोश्चन करता हूं बहुत सिंपल सा इजी सा कोश्चन देखते हैं अपने आपसे यह पूछा जाएगा कि कोश्चन दे दिया प्रथम कोटी के लिए वेग का मातरक क्या होगा तो प्रथम कोटी के लिए विकिरियां के लिए वेग का मातरक जासे मौल लेटर इन्वर्स और समय इन्वर्स यह कई बार आपने के लिए पूछा जा सकता है ठीक है? Сам Hayır प्रत्म कोटी के विकिरिया के लिए विकिरिया के वेग कामा तक लिखिए तो अगर वेग नेतांक दिया हो तब तो आपने ऐसे करना है अगर वेग दिया हो वेग जा किसी भी विकिरिया के लिए हो प्रत्म कोटी दियुत्य कोटी तृत्य कोटी सुन्य कोटी कोई सी भी कोट आज की class अपने करते हैं complete यहीं पर next topic देखेंगे next lecture में Thank you